तो गाइस हमेशा की तरह आज भी मैं आप लोग के लिए बहुत अमेजिंग वीडियो लेकिया हूँ अमेजिंग लेकिया हूँ आज मैं आप लोग को कुछ नई चीज सिखाने वाला हूँ यहां पर आप देख सकते हैं आज जो कंटेंट में आप लोगों को प्रवाइड करो फोटोशॉप के टेक्स को किसी भी टाप के शेप को आप मल्टी कलर में चेंज कर पाएंगे बहुत एजी ली बेसिकली मैं आज आप लोगो फोटोशॉप को एक एक्शन फाइल परवाइड करूँगा उसकी मदद से आभी सारा काम कर पाएंगे फुली ओटमाटिक होगा लेकिं कैसे काम करना है कैसे एक्शन लोड होगा या फिर क्या क्या ट्रिक्स हो सकती है यह सारी चीज़ें सीखने के लिए आपको मेरे वीडियो पूरा वाज करना होगा चोट असा वीडियो पूरा जरूर वाज करें जिससे कि आप सीख पाएंगे कि कैसे आपको अपने ट प्रिजर्ट आपके पास उसका सही से नहीं आपाएगा तो प्रिस वीडियो को पूरा जरूर वाज करें जिससे कि आपकी नौलेज बढ़ जाएगी अगर आप में चैनल पर पहली बार आए पहली बार में आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल पर गूरूप वगरा मिल जाएगा तो आप उस ग्रूप पर जोइन कर सके हैं जिसे कि मेरे वीडियो की नोडिविकेशन वहां पे आती है यहां पर आपको इस नमबर दिखाए दे रहोगा यह नमबर मेरा वट्सप का नमबर है वाट्सप के नमबर के तुरूप मेरे से कर सकते हैं अगर आपका यह वर्क के लिए सकते हैं तो आप टेकी वगरा करते हैं तो पासपोर के लिए आप गुद्र सप्ट्र भूल गारते संट्री तो सब्सक्राइब करते हैं कि सब्सक्राइब यहाँ अपको दिखाई दे रहोग यह विदार की फाइल इनि विए फाइल इव यह सब्सक्राइब आपको डारोड करने से पहले आपको वीडियो को एक लाइक करना है एक अच्छा सा कमेंट करना है उसके बाद लिंक लिकुंपर क्लिक करने बाद आपके लिए ग्रइंट करने के लिए आप इस फाईल के उपर चलिक कर सकते हो यह सकते हैं आपके च्काइवास यृष्ट हो तो आपके फाइल दिखाए दे रही होगी तो यहां पर दे सती काफी सारी फाइल सापको दिखाए दे रही है यहां पर जितने भी आपको Google Chrome की URL दिखाए दे रहे हैं यह मेरी website की URL है मेरे portal बगारा है मेरे store बगारा है मैंने काफी सारे software पर डेवलप किये हैं जो की market में बहुत जाद अच्छे खासे चल रहे हैं और काफी सारे users को यूज़ कर रहे हैं अगर आप इंटरस्टेट है तो यह वारे लिंक के पर आप क्लिक करके मेरी website पर विजिट कर सकते आपको आपको बहुत कुछ चीज़ को सेखने के लिए मिलेगा बहुत साइच चीज़ आप मिलेगी जिसे कि आपकी हैल्प हो जाएगी तो एक वार मेरी website पर जरू हो जाए उसके लावा यहां पर आपको यहां पर तीन लिंक दिखाए दे रहे होंगे जो वाइट कलर की फाइल है और यहां पर पे पी पर तो इसको यूज़ करने के लिए आपके पास वार्ट इसके फोटोशॉप यहां पर फोटोशॉप अपना खूल के रखा आई यह मेरा फोटोशॉप CS6 है आप अपने हिसाप से अपना फोटोशॉप खोलेंगे जो फोटोशॉप इस एक्शिट के साथ जो वर्किंग है वो है Photoshop CS4 से लेकर CG 2024 तक आप इस एक्षन को यूज़ कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर Photoshop CS6 को यूज़ कर रहा हूँ आप अपने इसाब से अपनो Photoshop on करेंगे Photoshop on करने के बाद आपके पास हम पर action का पैनल होना चाहिए यह मेरा action का पैनल है आपके पास है तो किया है अगर नहीं है तो आप इसको कैसे ओन करेंगे मैं आपको बता रहा हूं उसके लिए जाएंगे आप विइंडोस पर विंडोस में जानने के बाद आपको कहीं पर action लिखवा आएगा तो action के बढ़ा प्लिक कर दो यह मैं यहां पर क्लिक कर रहा हूं किली करने के बाद आपके पास ऑप्शन आजाएगा तो मिने को यहां पर रख दिया में पर आ रुजा है तीन पर ढलूड है यह लिम्रे एक्षिन की फाइल है जो कि अभी लोड हो ऑई है इसकी फाइल के साथ अभी हम लोग काम करेगे हैं यहां पर इसको ऑपें कर लेना यह हंपर यह ग्रूप में होता है फिले बटन अब हम लोग क्या करते हैं कि यहां पेस भण यदू देगा लग दिखाने ईया त टैक्स करें टाइब करने के बाद कुछ भी नहीं और ढूंज फॉकष पर क्लिक कर दो यह को पर क्लीक कर चाम के लिए लेटोट थोड़ newly थोड़ा-थोडा काम हो रहा है उसके अनगर जो इसके रिजल्ट होगा उसको मैंने प्लेट भी कर सकते हैं यह तो मैं आप यह आपको दिखा रहे हैं पर एक प्रेज़ट के साथ जिसके नदर टैक्स लिखा हुआ था इस रिजल्ट के बाद मैं आपको एक नॉर्मल सा पेज लेके उस पर टैक्स को टाइप करके वह भी क बहुत ही अमेज़िंग और बहुत ही प्यारा है अगर आप यहां पर देख वाल रहे होंगे तो बहुत ही अच्छा ग्लों इस टाइप के अंदर मतब इस टाइब का glowing effect देने के लिए आपको बहुत ज्यादा मेहनद करनी पड़ सकती है अपने टेक्स के लिए अपने किसी भी शेप के लिए अपने फोटोशॉप के अंदर तो जो आज मैं आपको फाइल परवाइड कर रहा हूं वह सिंगल किलिक से आपको रिजल कर लेता हूं उसके बाद मैं अगर इनको उठा होगा तो यह सारे के सारा टेक्स एक ही बार में उठेगा अब आपके डिजैनिंग के उपर ही हमनों टेक्स को चिंच करेंगे तो मूब करने की पड़ेगी यह तो मैं सिवा आपको बता आ रहा हूं दिखा ठीक है तो यहां पर आपके पास कुछ गुरूप बन गया है इस गुरूप का मतलब क्या मैं आपको बता रहा हूं पहला जो गुरूप मैन इफेक्ट अगर आप इसको अठा देते हो आपकी टेक्स के उपर एक वाइट करके ग्लूइंग आ रही थी वह आपकी हट जाती है दूसरा अगर पर आपके पूरा जाएगा तो यह सारी चीजों को मिला कि आपका एक डिजाइन कम्प्रीट होता है तो यह तो था इस सेक्षिन का वर्क अब चलते हैं एक नए पेज पेसको मैं बंद कर देता हूं कोई सब एक नया पीस खोलता हूं मैं किसी भी साइज का चलो मैं 8-12 साइ मैं इने क्लीक कर दिया क्लीक करने में यहां पर क्लीक कर देता हूं और यहां पे मैं घाख सेंग अब लगी डूंग कर देता हूं पहले टाइप कर लेना उर अपना टेक्स जो भी आपके त expl start अपना डाल लेना मतलब ao select कर लेना तो यहां से मैं कोई सा भी एक बढ़िया सा टेक्स को सीलेट कर लेता हो तो चलो में यह वल् wahrscheinlich कर लिया ठीक है ये अच्छा कर सा फैटी टैक्स बढ़िया है इतना रख देते हैं कोई दिक्कत निया तो यह मैं टेक्स्अ चाहां तो अब मेरा काम होना चालो हो जाएगा ठीक आप कुछ भी नहीं करना आपके पास कोई बी डिजैन किया हुआ पीज है काफी सारे काम करते हैं उसमें तो टेक्स आपने वहां पर टाइप करना और आपके प्ले करते हैं आपके जो ग्लोइंग इफेक्ट है इसको अच्छी डंग से हाइलाइट करने के लिए आपको जो बैग्राउंड होना चाहिए तब ही आप उसको देख पाऊगे तो यहां पर टेक्स के फेक्टिव डल चुका है लेकिन आपको जादा विजवल नहीं हो रहा है वह क्यों इसनी नहीं हो रहा है क्यूंकि पीछे का बेग्राउंड वह और यहां पर देख सकते हो आपकर रिजल्ट वह बनाना तो पीछे की तरफ में एक ऐसा लिए तो तो पीछे की तरफ में एक वहीं कर लेता हूं मैं पड़ाइक्च करें और यहां पर रेड क्लीकर मैं फैयदर कर रहा हूं फैयदर मेरे टू फिफटी रगा लेकर लेका में यहां पर कोई दूसरा कलर डालने के कोशिश करता हूं थोड़ा साओं हैलेट बूल डाल दिया ठीक है एक सब्सक्राइब करता है अब यहां पर देख सकते हो कि क्या एफ्थ आ रहा है बहुत अमीजिंग आपको दिखाए तो आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा तो आपको बिल्कुर समझ गई होंगे इजी प्रोसेस है असानी से आपको रिजल्ट आएगा और अपने रिजल्ट को मैनिव प्लेट करके कहीं पे मूव भी कर सकते हैं तो अगर आप लोग में यह कंटेंट अच्छा लगा है जिसे कि आपके फ्रेंड्स लोग भी इस चीज को सीख सकते हैं तो गईस मैं में बिलता हूँ आप लोग उसे नेक्ट वीडियो में नेक्ट कंटेंट के साथ